Welcome दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं सुब्रो पाठशाला। तो दोस्तों, बिना टाइम गवाए जो है हम लोग आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का वीडियो जो है हमारा जीके के कुछ important क्वेश्चन है जो कि आपके SSC CHSL एग्जाम्स के लिए मे भी important हो सकते हैं, तो हम लोग वीडियो में देखते हैं, ठीक है। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स, तो प्लीज़ यहाँ से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बगल वाले घंटी को दबा के जो है आप नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं, ताकि ये होगा कि जब भी मैं वीडियो जो है अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। फटाफट हम लोग क्वेश्चन को जान लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है कि न्यूनतम आपातकालीन प्राकृतिक संकट कौन सा है, तो वो है आपका बिजली की चमक, ऑप्शन नंबर डी। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पृथ्वी तल के नीचे के पिघले हुए पत्थर को क्या कहा जाता है, तो वो है आपका कहा जाता है option number D magma. Question number three देखेंगे हम लोग कि सरिस्का और रणथंभौर निम्नलिखित में से किसका सुरक्षित स्थान है, तो वह है आपका बाघ का। क्वेश्चन नंबर आठ हम लोग देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत जो है स्रोत नहीं है, तो वो है आपका ऑप्शन नंबर बी प्राकृतिक गैस। वह परत जहां ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जो है तापमान में बिल्कुल भी कमी नहीं, नहीं होती है, तो वो है आपका समताप मंडल। क्वेश्चन नंबर टेन, पर्वतीय क्षेत्र में जल का क्वांटम क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी जो है जितना समुद्र तल पर होता है उससे कम, ठीक है। आगे हम लोग क्वेश्चन देखेंगे और चार नंबर क्वेश्चन कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है, तो वो है आपका ग्रीनलैंड। ग्यारह नंबर देखेंगे हम लोग, जापान को land of the rising sun क्यों कहा जाता है, क्योंकि चूंकि जापान विश्व में ऐसा देश है जो पूर्व में सबसे अंतिम छोर पर है, अतः वह वहाँ जो है सूर्योदय सबसे पहले होता है, ऑप्शन नंबर सी, इसीलिए जो है जापान को land of the rising sun कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे हम लोग कि रियो शिखर सम्मेलन का संबंध किससे है, तो आपका है जैव विविधता पर सम्मेलन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे हम लोग कि अंडमान निकोबार से किस जलाशय से अलग होता है, अंडमान निकोबार जो है किस जलाशय से अलग होता है, तो आपका option number B ten degree channel से जो है वो अलग होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग बारह नंबर कि केरल में समुद्र तट की रेत में भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है, थोरियम। केरल की समुद्र तट पर जो है रेत में भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है, थोरियम पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग सेवन नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा बौन बौना ग्रह है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है एरियस, एरियस जो है आपका सबसे बौना ग्रह है। और क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे हम लोग कि हिमालय पर्वत किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है, तो वह है आपका परतदार पर्वत पर्वत का उदाहरण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन फोर्टीन नंबर क्या कह रहा है कि भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है, तो वह है आपका option number B Indira Gandhi नहर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उन भू आकृतियों को क्या कहते हैं जो पृथ्वी में विभ्रंश के कारण बनती है तथा जिनके कारण एक सतह से दूसरी सतह से नीचे चली जाती है, तो वो है आपका ऑप्शन नंबर ए विभ्रंश घाटी।
क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है हमारा कि निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र परिस्थितिकीय अतिक्रियाशील स्थान है, यानी कि हॉटस्पॉट माना जाता है? तो वह है आपका ऑप्शन नंबर सी पश्चिमी घाटी। इक्कीस नंबर ऑप्शन क्या, इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा कि बियोफर्ट स्केल यानी कि पैमाना से क्या नापा जाता है, क्या मापा जाता है? तो आपका ऑप्शन नंबर सी है हवा की गति जो है माप, मापा जाता है आपका इससे ब्यूफर्ट स्केल से, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कह रहा है कि ऊर्जा का वह कौन सा स्रोत है जो सबसे कम भूमंडलीय तापमान बढ़ता है? तो आपका ऑप्शन नंबर बी जो है भूतापीय ऊर्जा। आगे हम लोग देखेंगे कि किसी नक्शे पर ढाल को के लिए खींची गई क्या कहलाती है, ढाल को के लिए खींची गई क्या कहलाती है किसी नक्शे पर? तो आपका ऑप्शन नंबर डी है हैच्योर कहलाती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या क्या कह रहा है कि आपस में जुड़े द्वीप समूह को क्या कहा जाता है? आपस में जुड़े हुए द्वीप समूह को क्या कहा जाता है? आपका ऑप्शन नंबर सी अर्चिपेलागो कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या कह रहा है आपका कि तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिमी निवास निवासी किस नाम से जाना जाता है? तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिमी निवासी के किस नाम से जाना जाता है? तो बिग डीपर के नाम से जाना जाता है। चौबीस नंबर क्या कह रहा है क्वेश्चन कि हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किसमें देखा गया था? तो आपका ऑप्शन नंबर ए है गेहूं में देखा गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत में ऊर्जा प्रदान के लिए जो है, ऊर्जा उत्पादन के लिए जो है निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख कच्चा पदार्थ है? तो वो है आपका ऑप्शन नंबर डी कोयला। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बाढ़ के दौरान नदी नदी चैनल के किनारे जो है के साथ बने चौड़े एवं नीचे किनार किनारबंदी को क्या कहते हैं? तो आपको ऑप्शन नंबर बी तटबंध कहते हैं, ठीक है। और उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा कि भारत वर्ष में जो है खरीफ की फसल की कटाई वर्ष के किन महीने में की जाती है? तो आपका ऑप्शन नंबर सी है जो है सितंबर और अक्टूबर में जो है खरीफ फसल की कटाई की जाती है। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, समुद्र में अधिकांशतः ज्वार भाटा किस कारण आता है? तो आपका ऑप्शन नंबर डी जो है पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण जो है आता है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे साथ बने रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपसे कोई भी वीडियो छूट ना जाए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।